आम आदमी पाटी दिली में पानी के बढ़े हुए बिलो को ठीक करने के लिए एक योजना लाना चाहती है और वो क्या है उस योजना का नाम आपको स्टेज पर लिखा हुआ दिखाई देगा पानी बिल माफी योजना और आम आदमी पाटी का आरोप है कि भाजपा इसे लागू नहीं करने दे रही है आम आदमी पाटी लिहाज आज भाजपा के दफतर का घेराव करेगी आम आदमी पाटी द्वारा पानी के बढ़े हुए बिलो को ठीक करने के लिए वन टाइम सेटल्मेंट स्कीम लाना चाहती है और आरोप अनुसार भाजपा द्वारा उन्हें रोका जा रहा है लहाजा देखे स्टेज पर बड़े मुटे शब्दों में लिखा हुआ है भाजपा वालो केजरिवाल जी की पानी बिल माफी योजना मत रोको आपको बता दे कि आम आदमी पार्टी के दफ्तर की ये तस्वीरे हम दिखा रहे हैं जहाँ पर ये बड़ा पोस्टर लगा है कुछ देर में मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल भी यहाँ पर पहुँच सकते हैं प्रदर्शन को लेकर आपके जो कारे करता हैं आपको बड़ी संख्या में एकत्रित ये आम आदमी पार्टी के मुख्याले में दफ्तर में नजर आएंगे साथ ही आपको जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली के सीएम अर्विन केजरिवाल ने सोमवार को दिल्ली विधान सभा में बजट सत्र के दौरान पानी भोकताओं के लिए जल्द ही वन टाइम सेटल्मेंट योजना लागू करने का दावा किया था ये भी कहा था कि दिल्ली के जो लोग पानी के बिल से परिशान है वो गलत बिल ना भर है लहाज़ा पानी को लेकर जो राजनीती है वो तेज होती हुई दिखाई दे रही है और इस पूरे मुद्दे में आम आदमी पार्टी भाजपा को घेर रही है आम तस्वीरे आपको लेजरिवाल भी इस पूरे प्रदर्शन का हिस्सा रहेंगे देखिए ये मुख्याले की कार्याले की तस्वीर हम दिखा रहें और तमाम जो आपके कार्यकरता हैं आपको नजर आएंगे बाहर की भी तस्वीर दिखाते हैं और दिखाते हैं किस तरह से भाजपा मुख्याले क को घेरने का जो प्लान है वहापकी कार्यकरताओं ने किया है साथ ही आप देखिए विल्वमेंट हो श्रू हो गया है यह पर गौपाल-ञाइजी पहुच गए हैं तस्वीरों के जरीया आपको नजर आएगा गपाल राईजी अब पहुच गए हैं और बाहर अब आप देखिए आपको कारे करता हूँ कि भारी भर कम भीड नजर आएगी और क्यूंकि जो योजना है वो भाजपा मुख्याले को घेरने की है लेहाजा जो रास्ता यहां से जाता है भाजपा मुख्याले की तरफ करेबन 500 मीटर दूर का यह रास्ता है उस रास्ते को फिलाल यहां पर बंद कर दिया गया है बैरिकेड लगा कर केवल एक लेंज जो है वो आपको चलती हुई दिखाई देगी तमाम जो पुलिस बल हैं यहां पर तैनात कर दिये गए हैं यहीं से करेबन 400 से 500 मीटर की दूरी पर भ देख लीजिए बैरिकेड्स हैं मल्टिपल लेयर की बैरिकेडिंग की जाएगी बड़ी संख्या में आपको दिली पुलिस के जो जवान है वो नजर आएंगे साथ ही वाटर कैनन्स का इस्तमाल किया गया है कई सारे जो कारेकरता सड़क पर उतरेंगे उनको यहां से हिरास दिली पुलिस की बड़ी बड़ी बसे भी आपको नजर आएंगी साथ ही ट्राफिक पुलिस आपको नजर आएगी जो की ट्राफिक डाइवर्जिन्स करेगी यानि कि एक बड़ा प्रदर्शन देखने को मिल सकता है देकि सीम ने दावा किया था कि करिबन 27 लाक से जादा पानी की उपभोगता है जिन में से केवल 18 लाक उपभोगता ही बिल देते हैं और इस तरह कि जब बिल माफी योजना आ जाएगी तो कई सारे वो उपभोगता जिनके उपर नाजायज बिल का जो सौपा जा रहा है उनको जीरो बिल आएगा यानि कि महीने में 20,000 लीटर त दिया जा रहा है लहाजा इन तमाम मुद्दों को लेकर सीम केजरिवाल ने विधान सभा में आवाज उठाई थी उन्होंने यह आरोप लगाया था कि भाजपा द्वारा इस बिल को पास होने नहीं दिया जा रहा है जबकि दिल्ली जलबोट द्वारा इसे 2023 में ही पास कर दिया था लेकिन अब इसे लागू नहीं होने दिया जा रहा है भाजपादवारा लेहाजा यह बात समझ आती है कि अब जो है वो लोकसभा के चुनाव करीब हैं और आम आदमी से जुड़े हुए तमाम मुद्दे लोगों के लिए जरूरी हैं लोगों के साथ साथ उन लो VB News, The League